15 अगस्त आने वाला है बच्चा, देश को तो हमारे आज़ादी मिल चुकी है, लेकिन आपके माइंड को आज़ादी कब मिलेगी? इस सोच से कि मुझसे नहीं हो पा रहा है, इस सोच से कि मैं नहीं कर पा रहा हूं, इस सोच से कि मेरे से physics नहीं होता है, इस सोच से कि यार मैं बाद में कर लूंगा। बच्चों अगर आप इन सब बातों से जकड़े हुए हैं ना, तो यकीन मानिए अंत समय आ जाएगा, अगस्त बीत जाएगा, दिवाली आ जाएगी, आप इसी डिलेमा में रहेंगे और आपका सब कुछ बर्बाद हो जाएगा। और अगर आप सब कुछ बर्बाद नहीं करना चाहते हो, आप चाहते हो ईमानदारी से मेहनत करना, तो ये Video आपको लास्ट तक है देखना, क्योंकि ये Video बच्चा आपकी जिंदगी बदल सकती है। तो इस Video को लास्ट तक देखिए, because इस Video के अंदर मैं आज आपको आजादी दिलाऊंगा आपकी तमाम उस सोच से जो आपको परेशान कर रही है, और ये Video बच्चा आपकी जिंदगी 100% बदल देगा। चलिए तो शुरू करते हैं। Welcome to Sachin sir physics, this side Sachin Upadhyay. मैं बच्चा पिछले कई सालों से बच्चों की मदद करता हूं थ्रू माई physics के जो ये जो मेरा चैनल है, यहाँ पर बहुत सारे वीडियोस, अब तक मैंने लगभग 2000 से 3000 वीडियोस सारे के सारे एजुकेशन कंटेंट डाल रखे हैं बच्चा, और ऐसा कंटेंट है जो आपको पूरे यूट्यूब पर कहीं पर भी नहीं मिलेगा। आप अगर CBSE बोर्ड की तैयारी करना चाहते हैं तो पूरी NCERT line by line जो मेरा सबसे बेस्ट होता है ना, वो वर्जन मैंने चैनल पर रखा हुआ है बच्चा। तो बहुत सारे विद्यार्थियों का ट्रस्ट है और जो कुछ भी मैं बोलता हूं अनुभव से बोलता हूं, बच्चों के रिस्पॉन्सेज के थ्रू बोलता हूं। तो शायद मेरा ये Video अगर आप लास्ट तक देख लेंगे तो आपके मन का वो जो तकलीफ है, जो आपकी परेशानियां हैं बच्चों, वो दूर हो जाएगी। लेकिन सिर्फ Video देखने से नहीं होगा मेरी जान, आपको लेना होगा एक एक्शन। सो क्या मेरा बच्चा पार्टी, मेरी एसएसपीएन आर्मी एक्शन लेने के लिए तैयार है? सो जरूर कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा जी चीकू भैया we are ready, yes SSP Baba we are ready. बच्चों देखो, ईमानदारी से मैं आपको बताने जा रहा हूं, 14 चैप्टर हैं और आपके पास में 5 अगस्त नहीं 5 महीने हैं और आपके पास 15 अगस्त से लेकर के 15 जनवरी तक का टाइम है। यकीन मानिए ये 14 चैप्टर आप हर दिन अगर दो-दो घंटा भी निकालते हैं ना बाबू, तो भी आप अच्छे से कर सकते हैं। तो टोटल 14 चैप्टर्स को अगर मैं डेली 2 घंटे भी देता हूं तो 14 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपके 14 चैप्टर्स को पर डे 2 आवर्स आप दे रहे हैं तो आपके पास एक बहुत अच्छा सा चंक आ जाता है। मैं इसके अंदर घुसूं, कहां से पढ़ना है, क्या पढ़ना है और क्यों यहीं से पढ़ना है, कितना पढ़ना है, इससे पहले आपके एक सवाल का जवाब दे देता हूं। आपके मन में ये सवाल चलता रहता है ना कि भैया मैं एकदम जीरो पर हूं, मेरे से हो पाएगा क्या? मेरी जान तुझसे नहीं हो पाएगा तो किससे हो पाएगा यार? तू बाबा ssp का बच्चा पार्टी है, ट्रस्ट किया है मिलियंस ऑफ स्टूडेंट्स ने बाबू। अगर आप चैनल पर नए हो ना बच्चा, यकीन मानिए आपको भौतिक विज्ञान physics के साथ इश्क मोहब्बत करा करके ही रहेगा ये बाबा ssp, तो बिल्कुल कर जाएगा बच्चा। All you have to do, take a action. All you have to do is Start from the beginning. थोड़ा शुरुआत कठिन होता है, जिंदगी में कोई भी चीज़ हम करने जाते हैं तो शुरुआत थोड़ी सी टफ होती है बच्चा, लेकिन जब एक बार शुरुआत हो जाती है ना तो चीज़ें बहुत आसान लगने लगती हैं। मैं इस मुद्दे पर आऊँ बच्चा, मैं आपको समझाऊं कि किस तरीके से पढ़ना चाहिए, क्या करना चाहिए। पहले आप ये जान लीजिए कि आपको क्या नहीं करना चाहिए। कई बार क्या होता है ना, जीवन में भी बच्चा ऐसे दौर आते हैं जहाँ पर हमको पता तो होता है कि हमको बहुत सारी चीज़ें करनी है, लेकिन उन बहुत सारी चीज़ों के बीच में छुपी होती कुछ ऐसी चीज़ें जो हमें नहीं करनी चाहिए। वो कौन सी चीज़ें होती हैं, अगर हम उसे जान लें तो हम अपने लक्ष्य तक पहुंच सकते हैं। उसी प्रकार से हमारे बोर्ड एग्जाम के अंदर भी, खास करके physics में भी कई ऐसी बातें हैं, मल्टीपल फैक्टर्स हैं जो बच्चों को नहीं करना चाहिए और बच्चे अदबदा के वही करते हैं और अदबदा के मार्क्स गिरता है, अदबदा के बच्चे फेल होते हैं, बैकलॉग लग जाता है। और एक बार ये बारहवीं का जो बैकलॉग लगता है ना यार, वो इतना गंदा होता है ना कि पूरी जिंदगी सताता है। क्योंकि ट्वेल्थ क्लास का रिजल्ट, इसके इतने ज़्यादा मायने नहीं होते, just a kind of paper, it will not decide your future, but फिर भी ये हमें इतना परेशान करता है ना कि सारी ज़िंदगी हमारे दिमाग पे यहाँ चलता है कि अरे यार बारहवीं में हमारा एक बैकलॉग लगा था, बारहवीं में हम एक बार फेल हो चुके हैं। तो बच्चा उस डिलेमा से अगर आपको बचना है ना, तो मैं आपको चार बातें बताऊंगा मेरी जान। ये चार बातों को कंठस्थ कर लीजिएगा और ये नहीं कीजिएगा अगर आप CBSE बोर्ड एग्जामिनेशन में मार्क्स लाना चाहते हैं तो। मल्टीपल बुक्स को छोड़ दो। अधिकांशतः बच्चे यही गलती करते हैं कि बहुत सारी किताबों से पढ़ना शुरू कर दी हैं। They have multiple books, मतलब आप समझ लीजिए कोई बच्चा कहता है यार एस एल अरोरा ले ले भाई, किसी ने ले लिया। कोई कहता है भाई साहब टीजी ले ले यार, ले लिया। कोई कहता है भाई ये कर ले, कर लिया। कोई कहता है नहीं नहीं मेरे स्कूल के टीचर बहुत अच्छा कराते हैं वो ले लो, तो बस ला भाई तेरा दिखा क्या है। समझोगे कब? अगर आप मल्टीपल बुक्स रख लोगे तो समझोगे कब बच्चा? हमें ये चीज मन में बिठा कर रखनी है कि हमें मल्टीपल बुक्स नहीं करना है, हमें सिर्फ एक किताब पढ़नी है और वो होनी चाहिए हमारी एनसीईआरटी, श्रीमद् भगवत गीता और बाइबल कुरान, जो आप समझना चाहें उसे समझ सकते हैं। लेकिन आपका धर्म बनता है, आपका कर्तव्य बनता है बच्चों की सबसे पहले आप एनसीईआरटी बुक को छुएं, मल्टीपल बुक्स की तरफ पीछे ना भागें। जो मैंने आपका कहा कि आप बच्चे एनसीईआरटी नहीं पढ़ते हैं, ये काम मत करो, एनसीईआरटी पढ़ो। जेईई और नीट की तैयारी करने वाले बच्चे भी यही गलती करते हैं, they think कि एनसीईआरटी में कुछ नहीं है। अब डिपेंड करता है टीचर पर। टीचर अगर एनसीईआरटी को के लेवल को समझ गया है और वो उसके हिसाब से चला रहा है, it's good, but अगर वो उसके हिसाब से नहीं चला रहा है, it's bad, क्योंकि एनसीईआरटी में वो तमाम चीजें लिखी हुई हैं। हाँ थोड़े एप्लीकेशन कम है, लेकिन वो तमाम बातें लिखी गई हैं बच्चा, जो कि इंपॉर्टेंस है। एनसीईआरटी की एक्सरसाइज ना करना और एनसीईआरटी की एग्जाम्पल ना करना और मल्टीपल डिपेंडेंसी रखना। Now what is the meaning of multiple dependencies? आज यूट्यूब पर बहुत सारे चैनल हैं, मैं किसी के अगेंस्ट नहीं जा रहा, ना मैं किसी के बारे में कुछ बोल रहा हूँ, लेकिन एक चीज़ मैं आपको समझाता हूँ बच्चा, आप भी बड़े हो चुके हो, सत्रह अठारह साल के बच्चे, सोलह सत्रह साल के बच्चे हो, तो थोड़ा दिमाग लगाइए। बहुत सारे लोग सिर्फ इस चीज़ का फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं कि मैं क्या बनाऊं जिससे मेरे व्यूज़ आ जाए, लेकिन कोई भी आपका सिलेबस पहले नहीं डालता है। इस चैनल पर बच्चा मैंने ऑलरेडी आपका पूरा दबंग बैच के अंदर सारा कुछ कर चुका हूं मैं, और जो मेरा बेस्ट कंटेंट होता है ना मैंने वो दे रखा है।
आपकी मर्जी, आप जहां से पढ़ना चाहें पढ़ें, लेकिन एक बार मैं कहता हूं यार इससे बेहतर आपको मिल जाए तो आप बताना। जो मैं जिस बैच की बात कर रहा हूं जो कि टोटली फ्री है, दबंग के अंदर मैंने टोटल 14 वीडियोस अपलोड किए हैं, प्लस 14 और किए हैं, टोटल 28 वीडियोस हैं। 14 वीडियोस के अंदर मैंने एनसीईआरटी की लाइन बाय लाइन कवर कर रखी है विथ एग्जाम्पल, और नेक्स्ट 14 वीडियोस के अंदर बच्चों पूरा एनसीईआरटी का एक्सरसाइज का सॉल्यूशन है, मतलब पूरी एनसीईआरटी को चट करके मैंने करा रखा है। तुसी देखोगे ना एक बार यार आपको प्यार हो जाएगा बच्चा, आपको लगेगा यार ये चैनल हमें पहले क्यों नहीं मिला। सो आप मल्टीपल डिपेंडेंसीज छोड़िए, आप कुछ यहाँ से पढ़ते हैं कुछ वहां से पढ़ते हैं, एक जगह से पढ़ रहे तो पढ़िए, सीक्वेंस बना के पढ़िए, लेकिन मल्टीपल जगह से आप पढ़ेंगे तो आप डिस्ट्रैक्ट हो जाएंगे। इसीलिए अपना ट्रैक जो है क्लियर रखो कि यार मुझे यहाँ से पढ़ाई करनी है, ये चीज़ मुझे समझ में आ रहा है टीचर का, तो मैं कंटिन्यू करता हूँ, ठीक है। तो ये चार बातें बच्चा कौन कौन सी बताई मैंने कि आपको मल्टीपल बुक्स नहीं करना है, एनसीईआरटी ना पढ़ने की गलती नहीं करनी है, एनसीईआरटी की एक्सरसाइज नहीं करने की गलती नहीं करनी है, साथ ही साथ आपको मल्टीपल डिपेंडेंसीज नहीं रखना है। अब इस चीज का उत्तर सुन लीजिए। पांच महीने की जब आप पढ़ाई कर रहे हैं, आप एक्स वाई जेड किसी भी कोचिंग से जा रहे हैं, मैं आपको डंके की चोट पर कहता हूं, आप बाकी के कंटेंट और बाबा ssp के दबंग प्लस बैच के कंटेंट को कंपैरिजन कर लेना बच्चा, दबंग बैच के कंटेंट को कंपैरिजन कर लेना बच्चा, आपको जमीन आसमान का फर्क मिलेगा। इतना कॉन्फिडेंट इससे बोल रहा हूं बच्चा because इसके अंदर मैंने बहुत मेहनत करी हुई है और ये भी मैंने बच्चों को फ्री ऑफ कॉस्ट दिया हुआ है। क्यों यहां से पढ़ना चाहिए, बाबा ssp के इन लेक्चर से क्यों पढ़ना चाहिए? देखो एनसीईआरटी का न्यूमेरिकल वाला प्लेलिस्ट है और बच्चों ये पूरा दबंग बैच का प्लेलिस्ट है, प्लस बैच का प्लेलिस्ट है। यहाँ मैंने पूरे 10 साल के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस का सॉल्यूशन करा है। तो 1 2 3, ये तीन प्लेलिस्ट आपकी जिंदगी बदल सकता है। ये तीनों प्लेलिस्ट का कमेंट सेक्शन में मैंने पिन कर दिया बच्चा, जाके चेकआउट करो और देखना शुरू करो और physics को खत्म करो। एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन की प्रैक्टिस है और पूरा एनसीईआरटी का एग्जांपल एंड एक्सरसाइज का सॉल्यूशन है। पांच महीने बच्चों, पांच महीने आपकी जिंदगी बदल सकते हैं। रोज के दो घंटे 1.5x की स्पीड पर वीडियो देखो, कॉपी में लिखो, वीडियो देखा कॉपी में लिखा, याद किया, वीडियो देखा कॉपी में लिखा और उसको याद कर गए। कोई आपको माइका लाल फेल नहीं कर सकता physics में, बाबा ssp की गारंटी है बच्चा। अपार्ट फ्रॉम दैट कुछ चीजें और जानिए, जब आप पढ़ने बैठ रहे हैं तो दो घंटे का स्टडी स्लॉट मारो यार, दो घंटे का स्टडी स्लॉट, जिसमें physics में खास करके बच्चा आप पंद्रह मिनट का फॉर्मूला रिवीजन कीजिए और उसके बाद एनसीईआरटी का क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए। आपने मेरे वीडियोस देखे, उसमें मैंने ऑलरेडी एनसीईआरटी के क्वेश्चन प्रैक्टिस करा रखी है, लेकिन एक बार आप किताब बंद कर दो, जो मैंने आपको पढ़ाया उसको एक बार वापस देख लो, उसको एक बार वापस रिवाइज कर लो। बट फॉर्मूला का भी बार बार आपको मंथन करना बहुत आवश्यक है। आपकी मदद करने के लिए बच्चों अगर आप कहेंगे कि भैया मुझे फॉर्मूला का एक वीडियो चाहिए, तो आप बस बोल दो बच्चा, आप जो बोलोगे चैनल पे मौजूद है। ऑलरेडी चैनल पर हमने फॉर्मूले का कंप्लीट रिवीजन वीडियोस बना रखा है बच्चा, आपको सिर्फ यूट्यूब पर जाकर के सर्च करना है बाबू, NCERT complete formula by SSP sir, you will amazed बच्चा कि ऑलरेडी वो वीडियो जा चुका है। मैं आपको दिखाता हूँ बच्चों, आप जैसे ही physics complete formula by SSP sir डालेंगे तो आपको सबसे पहले ही ये वीडियो दिख जाएगा। यहां पर ये देखिए, ये ऑलरेडी वीडियोस आपके चैनल पर पड़ी हुई है, तो आपको करना कुछ नहीं है बच्चों, बस सर्च कर लेना है यार, और जैसे ही आप सर्च करेंगे आपको बाबा ssp की वीडियो मिल जानी है। तो आप बस स्टार्ट तो करो, आपके मन में जो भी है ना बच्चों वो सब कुछ मिल जाएगा। आप यूट्यूब पे खाली लिखिए complete physics formula revision by SSP sir, will get that video. आपको डेरिवेशन करना है, आप बस लिखो कि complete derivation, will get that video. आपको चाहिए कंप्लीट physics का रिवीजन, जस्ट राइट डाउन भौकाल revision by SSP sir, will get that video. आपके लिए हर वो चीज बच्चा जो संभव हो सकती है ना, वो बाबा ssp ने चैनल पर करके रखी हुई है। तो जब आप शुरू के दो घंटा पढ़ाई कर रहे हैं तो पंद्रह मिनट का फॉर्मूला रिविजन मारे, ये कर लिया। एंड बच्चा उसी के साथ साथ आप साथ साथ में क्या कीजिए, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस कीजिए, रिवीजन करते रहिए और लगातार क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते रहिए। इतना काम मेरे बच्चों अगर आप करते हो ना बाबू, इतना काम अगले पांच महीने आपकी जिंदगी बदल सकता है। कुछ नहीं आता, जीरो पर हो, ये सारे सोच से बाहर निकलो, ये सोच आपको प-, परेशान कर देगा बच्चा। आप बस स्टेप लीजिए, कसम खाइए कि आज से मैं डेढ़ घंटा, आधा घंटा, चालीस मिनट, पैंतालीस मिनट ssp बाबा की लेक्चर्स देखूंगा, नोट्स बनाऊंगा और उन्हें याद करूंगा। आप यकीन मानिए बच्चा, आपकी physics कहीं पर भी नहीं है ना, नोवेयर चली जाएगी, बहुत ऊपर चली जाएगी, कॉन्फिडेंस भी आपका बढ़ जाएगा बच्चों। और CBSE की physics में लास्ट लास्ट में पढ़ करके मार्क्स अच्छे नहीं आते हैं। अगर आप शुरू में पढ़ रहे हैं तो ही मार्क्स आता है, लास्ट लास्ट में पढ़ के सिर्फ पास हुआ जा सकता है बच्चा। Mark this sentence in your mind, keep this thing in your mind. Last last में हम पढ़ के मार्क्स नहीं ला सकते, हमें शुरू से पढ़ना पड़ेगा। एंड यस बच्चों, जाते जाते ये आपसे कहूँगा मेरी जान, टाइम वेस्ट करना बंद कर दे। गर्लफ्रेंडा, बॉयफ्रेंडा, फ्रेंडा, इसके यहाँ फ्रेंडी, यहाँ वहाँ जाना सब बंद कर दीजिए। बोर्ड एग्जामिनेशन है अगले पाँच महीने में, अंडरस्टैंड, एक बार ये टाइम चला गया तो वापस नहीं आने वाला है। जितनी मेहनत आज आप करोगे उसका दो तीन गुना ज़्यादा करना पड़ेगा, एग्जाम नज़दीक आ जाएगी तब, अगर कुछ नहीं पढ़े हो तो। और अगर आज से पढ़ रहे हो, अपना समय बचा रहे हो, सब कुछ बेहतर कर रहे हो, तो यकीन मानिए आपको आगे कम मेहनत पड़ेगी। ठीक है, सो पाँच महीने हैं आपके पास में, ssp sir के तीन प्लेलिस्ट आपको मिल चुके हैं, जिंदगी आपकी बदल सकती है बच्चों, पढ़ना स्टार्ट कर दो मेरी जान। I hope you people have like the video. Please अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा and do let me know in the comment section कि आपके लिए ये जो प्लेलिस्ट है वो किस तरीके की हेल्प कर रहा है बच्चों, और अपने दोस्तों के साथ भी इसे हो सके तो अधिक से अधिक साझा कीजिएगा। इसके अलावा भी अगर आपको physics में कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है during your preparation, please let me know in the chat section, जरूर कमेंट लिखिएगा, because मैं हैवीली एक्टिवेटेड हूँ अपने चैनल पर और मैं कमेंट्स को देख रहा हूँ बच्चों। सो जरूर मुझे कमेंट करके बताइए, क्योंकि अगली वीडियो बच्चों उसी पर होगी। वैसे मैं बता दूँ कि, अ, अगली वीडियो जो होने वाली है बच्चा चैनल पर वो होगी धमाकेदार टाइम टेबल की क्लास, क्योंकि आप में से बहुत सारे विद्यार्थियों ने इससे पहले की वीडियो में कमेंट किया कि भैया हम दो बजे तो स्कूल घर, घर, स्कूल से घर आते हैं, फिर उसके बाद ऑफलाइन चले जाते हैं, तो हमारे पास ले दे के बचता ही दो घंटा है लास्ट में, तो उसको किस तरीके से प्रोडक्टिव तरीके से उसको किया जा सके कि जिससे हम बेटरमेंट के साथ अपना रिजल्ट ला सकें, हम उस पर वीडियो बनाने जा रहे हैं बच्चा, बहुत सोच समझ करके। सो मिलता हूँ आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक खुश रहें, मुस्कुराते रहें, मुस्कुराहट के साथ physics पढ़ते रहें। Bye bye, take care, love you all, जय हिंद।